Regain क्या है, Moisture Content क्या है, मॉइस्चर से क्या समझते हैं, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या है, relative humidity क्या है, ये सारे इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। Hi friends, मैं Jitendra Sharma, आप देख रहे हैं Jitendra Sharma-TextileGyan। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, Moisture Regain क्या है, Moisture Content क्या है, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या कहते हैं, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी किसे कहते हैं, relative humidity किसे कहते हैं, ये सारे हम चर्चा करने वाले हैं। तो टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि मॉइस्चर से क्या समझते हैं। कोई भी textile material हाइग्रोस्कोपिक होता है, मतलब वातावरण से पानी को ऑब्जर्व करने की क्षमता और रिलीज करने की क्षमता होता है। यानी कि जो वातावरण से जितना पानी की मात्रा ऑब्जर्व करता है और जो टेक्सटाइल फाइबर में या textile material में जितना पानी की मात्रा होता है उसे हम मॉइस्चर कहते हैं। आप समझते हैं कि ह्यूमिडिटी किसे कहते हैं। ह्यूमिडिटी मतलब वातावरण में, वायुमंडल में जो आर्द्रता है, नमी है, यानी कि पानी की जो मात्रा है, इसे हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। यह टेम्परेचर के हिसाब से यह बढ़ता भी है और यह घटता भी है। टेम्परेचर के हिसाब का मतलब यानी कि टेम्परेचर बढ़ेगा तो इस ह्यूमिडिटी का मात्रा जैसे कमेगा, टेम्परेचर घटेगा तो यह बढ़ेगा, यानी ये जो है से टेम्परेचर के अकॉर्डिंग काम करता है ह्यूमिडिटी। आप समझते हैं कि एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या होता है। एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी किसे कहते हैं? एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी का मतलब होता है कि कोई भी यूनिट वॉल्यूम में, वातावरण के यूनिट वॉल्यूम में जो मॉइस्चर की मात्रा होता है उसे हम एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी कहते हैं। इसको हम ग्राम पर क्यूबिक मीटर या ग्राम पर क्यूबिक फुट के से डिनोटेड करते हैं या सूचित करते हैं या मापा जाता है इसका इकाई। relative humidity किसे कहते हैं? It is the express as the percentage of the ratio between actual vapour pressure and saturated vapour pressure. मतलब यह रेशियो है एक्चुअल वेपर प्रेशर का और सैचुरेटेड वेपर प्रेशर का, यह परसेंटेज रेशियो है। अगर आपको relative humidity निकालना है तो कैसे निकालेंगे? Actual vapour pressure divided by saturated vapour pressure into hundred, आपका relative humidity निकल जाएगा। अब थोड़ा सा हम एक्चुअल वेपर प्रेशर और सैचुरेटेड वेपर प्रेशर पर नजर डालते हैं। क्या होता है एक्चुअल वेपर प्रेशर का मतलब क्या होता है? एक्चुअल वेपर प्रेशर जब कोई तरल पदार्थ।
ठीक है, जब कोई तरल, तरल पदार्थ जो है उस पर एक निश्चित टेम्परेचर और प्रेशर दिया जाता है तो वो क्या होता है कि भाप बन के उड़ना लगता है, भाप बन के उड़ने लगता है। और जिस निश्चित टेम्परेचर और प्रेशर पे भाप बन के वह तरल पदार्थ जब उड़ना स्टार्ट करता है, उसी, उस टेम्परेचर, उस प्रेशर को हम एक्चुअल वेपर प्रेशर कहते हैं। सैचुरेटेड वेपर प्रेशर क्या है? जब कोई तरल पदार्थ जैसे वाष्प बन के उड़ा उस समय एक्चुअल वेपर प्रेशर, और यह क्या होता है एक निश्चित टेम्परेचर और एक निश्चित प्रेशर पे क्या होता है कि वह जो वाष्प बन के उड़ा है वह फिर वापस आकर के तरल पदार्थ के सतह पे आ जाते हैं, या फिर जिस वेसल में अगर रखा हुआ है उस वेसल के सतह पे आ जाता है, तो उस टेम्परेचर प्रेशर को हम बोलते हैं सैचुरेटेड वेपर प्रेशर। अब आपको समझ में आ गया कि relative humidity क्या होता है। relative humidity जैसा कि हमने बताया कि it is the express the percentage of the ratio between actual vapour pressure and saturated vapour pressure, या परसेंटेज रेशियो है। और एक्चुअल वेपर प्रेशर क्या होता है वो भी समझ गए, फिर सैचुरेटेड वेपर प्रेशर वही समझ गए। अब समझते हैं कि moisture regain क्या हो। Moisture regain समझते हैं। Moisture regain it is the defined as the weight of water in a material. It express percentage weight of water in a material of dry oven weight of material. यानी कहने का मतलब है कि जब कोई textile material में जो पानी की जो मात्रा है, ठीक है, और उसको सुखाने के बाद जो मात्रा है, इनके परसेंटेज वैल्यू को हम कहते हैं moisture regain. Moisture regain का मतलब ही होता है कि जो वातावरण से वह मटेरियल पानी को ऑब्जर्व कर लेता है, और कितना ऑब्जर्व करता है, कितना परसेंट ऑब्जर्व करता है, यही, यही है moisture regain. Moisture regain को निकालने के लिए हम क्या करते हैं, moisture regain को निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि किसी भी स्पेसिमेन को लेते हैं, textile material हो गया, फाइबर हो गया, या फिर फैब्रिक हो गया, या यार्न हो गया, कोई भी एक स्पेसिमेन ले लेते हैं, थोड़ा सा स्पेसिमेन ले लेते हैं, उसको क्या करते हैं, कंडीशनिंग करते हैं। कंडीशनिंग का मतलब होता है कि कुछ देर तक लैब टेम्परेचर पे यानी नॉर्मल टेम्परेचर पे उसको रखा जाता है, और फिर इसके बाद क्या करते हैं, उसको ओवन ड्राई वेट में ड्राई करते हैं। कंडीशनिंग करके उसको वेट कर लिए, कितना वेट आया लिख लिए, फिर इसके बाद उस मटेरियल को ओवन ड्राई वेट में उसको सुखाते हैं, और उसको तब तक सुखाते हैं जब तक कि उसमें से पूर्णतः मॉइस्चर निकल ना जाए। और यह टेम्परेचर कितना दिया जाता है, 100 से 105 डिग्री सेल्सियस दिया जाता है, तीन प्लस माइनस तीन डिग्री सेल्सियस, मतलब या तो तीन आप कम टेम्परेचर दोगे 100 से, या फिर ज्यादा दोगे, यानी 100 से 105 तक के बीच में रखा जाता है टेम्परेचर। और जब वो मटेरियल बिल्कुल सूख जाता है फिर उसको निकाल करके उस मटेरियल को वेट कर लेते हैं।
अब इसको हम moisture regain निकालते कैसे? Moisture regain को आर से डिनोटेट कर दीजिए, मतलब R equal to conditioning weight of material minus oven dry weight of material divided by oven dry weight of material into hundred. अब इससे हम कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा moisture regain, यानी कि moisture regain का निकालने का मतलब इस तरह से निकाल सकते हैं। अब हम समझते हैं moisture content. It is defined as the weight of water in a material express as percentage weight of total weight of material. यानी कहने का मतलब जितने उस मटेरियल में, यानी कि वह textile material में जितने वाटर की ऑब्जर्वेंसी हुई, ये टोटल वेट ऑफ मटेरियल का कितना परसेंट है, ये दर्शाता है moisture content. अब moisture content को निकालने के लिए क्या करते हैं, moisture content को अगर moisture content को सी से अगर डिनोटेट करते हैं तो सी, सी इक्वल टू होगा weight of water in a material divided by total weight of water in a material into hundred. यानी weight of water in a material कैसे निकालेंगे, स्पेसिमेन को कंडीशनिंग करेंगे, कंडीशनिंग करने के बाद वेट करेंगे, फिर इसके बाद ओवन ड्राई वेट में क्या करेंगे, उसको सुखाएंगे, फिर वेट करेंगे। और ये टोटल वेट ऑफ मटेरियल क्या हुआ, तो कंडीशनिंग क्या हुआ और प्लस जितना आप ड्राई वेट में सुखाने के बाद आया वेट, वो टोटल मटेरियल, वेट ऑफ मटेरियल हो गया। आपको इसको अगर हम सी से डिनोटेट करते हैं तो हो जाएगा क्या कि W divided by W plus D into hundred. ये W क्या है कि वेट ऑफ मटेरियल हो गया, फिर इसके बाद D क्या है, मतलब ओवन ड्राई वेट में जो सुखाने के बाद मटेरियल का वेट है वो हो गया। तो इसलिए हम C equal to W, W plus D, क्योंकि टोटल वेट ऑफ मटेरियल लिखा हुआ है, तो W plus D मतलब weight of water in material plus oven dry weight of material, ये दोनों लेते हैं तो टोटल वेट ऑफ मटेरियल निकल जाएगा, यानी कि C equal to W divided by W plus D into hundred. अब ये moisture content भी निकल गया। I hope आप इस वीडियो से काफी लाभान्वित हुए होंगे। तो मिलते हैं इसी तरह से नए।